IMPS, RTGS और NEFT ये तीन माध्यम हैं जिसके थ्रू किसी भी बैंक के नेट बैंकिंग का यूज करते हुए आप किसी की भी अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग डिटेल में सीखेंगे कि HDFC Bank में NEFT, RTGS और IMPS किस प्रकार से करते हैं और उसको करने से पहले क्या प्रोसेस आपको फॉलो करना पड़ता है। किसी भी बैंक अकाउंट में जब आप पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उससे पहले आपको बेनिफिशियरी ऐड करना पड़ता है। तो किस प्रकार से आप बेनिफिशियरी ऐड करेंगे और किस प्रकार से ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र करेंगे, इन सब के रिगार्डिंग इस वीडियो में डिटेल में देखने जा रहे हैं। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले HDFC Bank के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आप अपने क्रेडेंशियल से नेट बैंकिंग में लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद से आपको पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पर एक लिंक दिया गया है, देखिए पे, इसी पे वाले लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ पर दिया गया है देखिए मनी ट्रांसफ़र, इस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको डायरेक्ट लिंक दे दिया गया है ऐड न्यू पे, या तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं या फिर होम स्क्रीन पर ही आपको एक और लिंक दिया गया था ऐड payee, इस पर आप क्लिक करके बेनिफिशरी को ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं इसी लिंक पर क्लिक करता हूं। जैसे ही इस पर मैं क्लिक करता हूं, एक नया वेब पेज आपके सामने रीडायरेक्ट होकर के ओपन हो जाएगा। स्क्रीन पर देखिए ऐड payee के लिए यहाँ पर आपके सामने फॉर्म ओपन हो चुका है। सबसे पहले जिसको भी आप पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ पर उनका आप निक नेम डालेंगे, निक नेम आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद से देखिए आपसे पूछा जा रहा है ऐड एन अकाउंट, तो जिसको भी आप पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनका अकाउंट HDFC Bank में है या फिर किसी अदर बैंक में है। तो अगर उनका HDFC Bank में है तो इस चेक, चेक, रेडियो बटन को आप टिक करेंगे, और अगर नॉन HDFC Bank में है तो आप इस रेडियो बटन को चेक करेंगे। मैं दोनों को आपको ऐड करके दिखा दे रहा हूं ताकि आपके कन्फ-, जो भी डाउट्स होंगे वो दूर हो जाएंगे, ठीक है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि जिस भी बेनिफिशरी को आप ऐड करेंगे, ऐड करने के 30 मिनट के बाद आप उनको पैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे, ठीक है। तो आपको ऐड करने के बाद से 30 मिनट का वेट करना होगा। उसके बाद से देखिए मैं पहले ऐसे बेनिफिशरी को ऐड कर रहा हूं जिनका अकाउंट ऑलरेडी HDFC Bank में है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहां पर उनका अकाउंट नंबर लिखना है। यहां पर उनका अकाउंट नंबर फिर से लिखने के लिए बोला जा रहा है। चूंकि ये HDFC Bank का ही है तो यहाँ पर आपसे IFSC code नहीं मांगा जाएगा, सिर्फ और सिर्फ अकाउंट नंबर आपको डालना है। निक नेम और अकाउंट नंबर डालने के बाद से नीचे आपको एक कंटिन्यू का बटन दिया गया है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद से एक कंफर्मेशन का पेज आएगा जिसमें जो भी आपने डिटेल भरे हैं वो शो करेगा। जैसे यहाँ पर देखिए payee निक नेम जो अभी आपने डाला होगा वो यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद से अकाउंट नंबर जो आपने डाला है वो यहाँ पर शो करेगा और उस अकाउंट में जो भी अकाउंट होल्डर है उनका बैंक में एक्चुअल नेम क्या है वो यहाँ पर नीचे शो करेगा, ठीक है। उसके बाद से देखिए यहाँ पर एक, अ, चेकबॉक्स दिया गया है, इसे आपको टिक करना है इनके टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के लिए। उसके बाद से नीचे आपको कंफर्म का बटन दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना होगा।
ऑथेंटिकेशन के लिए आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई किया जाएगा। तो जो भी बैंक के साथ आपका मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी भेजा गया है सिक्स डिजिट का, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और उसके बाद से कंटिन्यू बटन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद से देखिए ऊपर ही आपको एक ग्रीन कलर से मैसेज ब्लिंक होते हुए दिखेगा, you have successfully added a payee, you can transfer money after thirty minutes. तो आपने जो भी पेई को ऐड करना था वो सक्सेसफुली कर लिया है और अब 30 मिनट के बाद आप उस पेई को पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये तो प्रोसेस था कि अगर आप HDFC Bank से रिलेटेड ही पेई को ऐड करना चाहते हैं। अब चलते हैं दूसरे प्रोसेस के तरफ तरफ जिसमें आप किसी दूसरे अकाउंट को जो कि HDFC Bank में नहीं है उसको आप पेई के तौर पर ऐड करना चाहते हैं, बेनिफिशियरी के तौर पर। ठीक है, चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी पेई आपने ऐड किया है यहाँ पर शो होने लगेगा और नीचे यहाँ पर एक और लिंक दिया गया है ऐड पेई, या तो आप डायरेक्टली इसी पर क्लिक कर सकते हैं या फिर जब होम बटन पर आप क्लिक करेंगे तो फिर से आप होम स्क्रीन पर आ जाएंगे और यहाँ पर दिया गया है ऐड पेई, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। अब चूंकि हम एक ऐसे बैंक अकाउंट को यहाँ पर पेई के तौर पर ऐड करना चाहते हैं जिनका अकाउंट HDFC Bank में नहीं है, तो अभी हमने जो इसे सेलेक्ट किया था HDFC Bank, इसको हटा करके अब हमें इसको सेलेक्ट करना होगा, यानी non HDFC Bank account in India. तो जैसे ही इस रेडियो बटन पर आप टिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब चूंकि ये HDFC Bank के बाहर का अकाउंट है तो यहाँ पर कुछ आपसे एडिशनल डेटा भी मांगा जाएगा जाएगा। जैसे कि देखिए नेम ऑन अकाउंट, तो यहाँ पर अब जिस भी कैंडिडेट को आप ऐड करना चाहते हैं उनका अकाउंट में क्या नेम है ये आपसे पूछा जाएगा, अकाउंट नंबर आपसे पूछा जाएगा और अकाउंट नंबर फिर से यहाँ पर डालने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पर किस टाइप का ये बैंक अकाउंट है उसके बारे में पूछा जाएगा। और जैसे ही आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे जो आईएफएससी कोड है उसके माध्यम से ब्रांच को फाइंड करने के लिए भी लिंक दिया गया है। ठीक है, उसके बाद से नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब कुछ फील्ड भरने के बाद से आपको नीचे यहाँ पर कंफर्म करने का बटन दिया गया, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। आईएफएससी कोड फाइंड करने के लिए अगर आपको जिस भी बेनिफिशरी को आप ऐड कर रहे हैं, अगर उनके बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड आपको डायरेक्टली पता है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, और अगर नहीं पता है तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है और, यानी कि या तो डायरेक्टली आप आईएफएससी कोड डाल सकते हैं या फिर आप बैंक का नाम यहाँ पर लिखेंगे और वो ब्रांच किस सिटी में है वो डाल करके फाइंड पर आप सर्च करेंगे तो आपको वो शो करने लगेगा और उस पर क्लिक करके आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद से देखिए फिर से कंफर्मेशन पेज आएगा जिसमें आपने जो निक नेम डाला था वो आ जाएगा। इसके बाद से जिस भी बैंक अकाउंट को आप ऐड कर रहे हैं उनका बैंक में क्या नेम है, उनका अकाउंट नंबर क्या है, किस टाइप का ये बैंक अकाउंट है और उनका बैंक का जो ब्रांच है वो नाम, बैंक का नाम और यहाँ पर ब्रांच शो करेगा और नीचे यहाँ पर उनका आईएफएससी कोड शो करेगा, ठीक है। सब कुछ कंफर्म करने के बाद से जो चेकबॉक्स दिया गया है इस पर आप टिक करेंगे और कंफर्म पर आपको क्लिक करना है। ऑथेंटिकेशन के लिए आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जाएगा। आपके मोबाइल नंबर जो कि आपका बैंक के साथ लिंक है उस पर छः डिजिट का एक ओटीपी भेजा गया है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और कंटिन्यू पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर ही आपको एक मैसेज शो करेगा, you have successfully added a payee, और यहाँ पर भी नीचे लिखा गया है you can transfer money after thirty minutes, तीस मिनट के बाद आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये पेज वाले सेक्शन में आपको दिख रहा होगा, पहला जो हमने यहाँ पर ऐड किया था और दूसरा यहाँ पर जो ऐड किया था, यहाँ पर उनके डिटेल आने लगे हैं। तो अभी से 30 मिनट का आपको वेट करना है और उसके बाद से आप फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वीडियो के साथ बने रहिएगा, किस प्रकार से फंड ट्रांसफ़र करना है ये भी मैं आपको प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। दोस्तों आधे घंटे का समय बीत चुका है। यहाँ पर अब फंड ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पर लिंक दिया गया है मनी ट्रांसफ़र, या तो आप डायरेक्टली इस पर क्लिक कर सकते हैं या तो यहाँ पर जो पे का लिंक दिया गया है इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। मनी ट्रांसफ़र पर क्लिक करने के बाद से इस प्रकार से आपके सामने एक लेआउट ओपन होगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपका ये जो सेविंग बैंक अकाउंट है इससे पैसे भेजे जाएंगे और किस अकाउंट में भेजना है। तो यहाँ पर जो ड्रॉप डाउन मेनू दिया गया है इस पर क्लिक करके आपने जो पेई ऐड किया था उसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद से देखिए कितना रुपये आप भेजना चाहते हैं, यहाँ पर आप अपना अमाउंट डालेंगे, ये आपका डेट ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। और अगर आप किसी पर्टिकुलर डेट पर बार-बार उनको पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो इस कैलेंडर के माध्यम से आप डेट सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर जो चेकबॉक्स दिया गया है सेट एज रिपीटिंग ट्रांसफ़र, जैसे मान लीजिए कि आप अपने घर के सदस्यों को मंथली बेसिस पर पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और नहीं चाहते हैं कि मुझे बार-बार करना पड़े, तो आप यहाँ पर रिपीटिंग ट्रांसफ़र पर टिक कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप चाहते हैं कि आपकी सैलरी एक तारीख को अगर आ रही है और आप चाहते हैं कि आपके घर वाले को पैसे चले जाए पाँच तारीख को, तो आप पाँच तारीख का यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर सकते हैं और इसको जैसे ही टिक कर देंगे तो हर महीने के पाँच तारीख को जो भी आप अमाउंट यहाँ पर डालेंगे ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट से कटेगा और जो भी पेई आपने ऐड किया था तो उनको हर महीने के पाँच तारीख को पैसे ट्रांसफर हो जाएंगे जो भी अमाउंट आप सेट करेंगे। उसके बाद से देखिए अगला हमसे पूछा जा रहा है ट्रांसफ़र मोड। तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया था कि तीन प्रकार के आपके लिए ऑप्शंस होते हैं, पहला NEFT, दूसरा RTGS और तीसरा IMPS। तीनों में क्या डिफरेंस होता है थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूं। देखिए जो IMPS होता है, ध्यान से सुनिएगा, जो IMPS होता है ये इंस्टेंट मनी ट्रांसफर करने के लिए ऑप्शन है। जैसे किसी दिन बैंक अगर बंद है उस दिन भी आपका पैसा ट्रांसफर हो जाएगा, किसी दिन बैंक का हॉलीडे है, नेशनल हॉलीडे है, उस दिन भी आपका पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। तो अगर आप इंस्टेंट पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आपको IMPS सेलेक्ट करना होगा। NEFT जो होता है वो इंस्टेंट पैसा ट्रांसफर नहीं होता है। इसमें जो भी आप यहाँ पर अमाउंट डालेंगे वो सब्जेक्ट टू वेरिफिकेशन का प्रोसेस होता है, वो बैंक जब अप्रूवल देती है तब जाकर के ये पैसे ट्रांसफर होते हैं। तो यहाँ पर अगर आज आपने NEFT किया तो इंस्टेंट ये नहीं जाएगा, हो सकता है एक घंटा दो घंटा डिले होकर के जाए। दूसरा ये होता है NEFT।
और तीसरा जो होता है RTGS, ध्यान से सुनिएगा, RTGS. NEFT और RTGS दोनों सेम ही चीज़ है, लेकिन डिफरेंस ये है कि NEFT में आप दो लाख तक मैक्सिमम पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। RTGS का फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, यानी जब आप पैसा भेजेंगे इंस्टेंटली उसी समय पैसा जाएगा, लेकिन इसमें शर्त यह है कि दो लाख से ज़्यादा जो अमाउंट होगा आप उसको RTGS कर सकते हैं। और NEFT का फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, ठीक है। तो इसके माध्यम से मैक्सिमम दो लाख तक आप पैसा भेज सकते हैं और ये पैसा जाने में थोड़ा सा समय लग सक-, लग सकता है। IMPS जो होता है वो इंस्टेंटली जाएगा, लेकिन IMPS दो लाख से कम होगा, ठीक है, दो लाख से कम होगा IMPS, और RTGS जो है वो दो लाख से ज़्यादा होगा और इसमें भी पैसा इंस्टेंटली जाता है, ठीक है। तो बेस्ट ऑप्शन जो है वो आपके लिए IMPS निकल करके आता है, क्योंकि इसमें पैसा तुरंत आपको, अ, भेजने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद से देखिए यहाँ पर रिमार्क लिखने के लिए डाला गया है, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो छोड़ सकते हैं। ये सिर्फ इसलिए होता है कि अगर आप कभी अपना अपना स्टेटमेंट देखें और ये आपको ध्यान ना आए कि ये पैसे कहाँ गए हैं, तो आप इस स्टेटमेंट में आपको ये रिमार्क दिखेगा, जो भी आप यहाँ पर डालेंगे तो इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि अच्छा हाँ ये मैंने भेजा था, और ये रिमार्क को देख करके आपको याद आ जाएगा। तो जो भी आप यहाँ पर रिमार्क लिखना चाहते हैं यहाँ पर रिमार्क लिख सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद से कंफर्मेशन का पेज ओपन हो जाएगा आपके सामने। इसमें जो भी डिटेल या फिर जो भी अमाउंट आपने भरा है वो सब कुछ कंफर्म करने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बैंक अकाउंट से आपके पैसे डिडक्ट होंगे और इस बैंक अकाउंट में पैसे जा रहे हैं। कितना अमाउंट आपने भेज, भेजना चाह रहे हैं वो यहाँ पर शो करेगा, किस डेट में आप भेज रहे हैं और किस मोड में आप पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं यहाँ पर शो करेगा, और जो रिमार्क आपने लिखा था यहाँ पर शो करेगा। उसके बाद से इस चेकबॉक्स को आप टिक करेंगे और नीचे जो कंफर्म का बटन दिया गया है इस पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद से फिर से वेरिफिकेशन किया जाएगा। वेरिफिकेशन के तहत तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं। या तो आप एसएमएस के माध्यम से जो भी बैंक में आपका मोबाइल नंबर लिंक है उस पर आपको एक एसएमएस मिलेगा और उस एसएमएस से आप वेरीफाई करेंगे, या तो आप ईमेल को जब सेलेक्ट करेंगे तो आपका जो भी, अ, लिंक ईमेल आईडी है आपके बैंक से उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, या तो अगर आप चाहें तो दोनों को कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा अपने हिसाब से। मैं यहाँ पर एसएमएस को सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद से कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद से जो आपका बैंक के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर छः डिजिट का एक ओटीपी भेजा गया है। इस ओटीपी को यहाँ पर आप डालेंगे और उसके बाद से नीचे जो कंटिन्यू का बटन दिया गया है इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं इंस्टेंटली आपका पैसा ट्रांसफर हो जाता है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे your request for IMPS transaction has been accepted, request you to check the status of your transaction in view transfer history. और यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर दे दिया गया है। यही रेफरेंस नंबर कहीं पर भी आपसे मांगा जाता है तो इसको आपको शेयर करना होता है, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप डन पर क्लिक कर सकते हैं या फिर डाउनलोड पर क्लिक करके ये स्लिप आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने किसी को पैसे ट्रांसफ़र किया और अगर आप उसको रिसिप्ट भेजना चाहते हैं तो इस पर डाउनलोड करके आप रिसिप्ट को भी भेज सकते हैं, ठीक है। जब आप स्टेटमेंट में चेक करेंगे तो आज के डेट में देखिए 3 जून 2024 को अभी जस्ट मैंने जो ट्रांसफ़र किया है वो यहाँ पर डिटेल यहाँ पर शो करेगा और कितना अमाउंट आपने ट्रांसफ़र किया है वो यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। और इससे पहले जो ट्रांजैक्शन हुए हैं वो नीचे आपको शो कर रहे होंगे। तो इस प्रकार से आप कंफर्म कर सकते हैं। दोस्तों ये पूरा प्रोसेस है HDFC bank net banking का यूज करते हुए IMPS, RTGS और NEFT के माध्यम से पैसे ट्रांसफर करने के लिए। जब आप RTGS और NEFT को सेलेक्ट करेंगे तो भी सेम प्रोसेस है जैसा कि मैंने आपको दिखाया हुआ है, ठीक है। आपको ये वीडियो कैसा लगा comment के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।